जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं शुभम आप सबका स्वागत करता हूँ इस वीडियो में। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये है NCERT और मैंने आपको डेली PYQ series में हर बार बताया है कि क्या क्वेश्चन का सोर्स था। अगर वो NCERT से डिराइव था तो मैंने उसका सोर्स आपको बताया था। अब अभी मैं आपको यहाँ पे NCERT का एक समरी बताऊंगा, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको लाइन टू लाइन नहीं पढ़ाऊंगा कि इस लाइन में ये लिखा हुआ, इस लाइन में ये लिखा हुआ। वो तो था कि अगर आप जब सिक्स्थ क्लास में हो तो वैसे आपको पढ़ना था, लेकिन अभी हमें CSE देना है, सिविल सर्विस एग्जाम। तो इसके लिए किस अप्रोच से पढ़ना है ये यहाँ पे मैं क्लियर करूँगा, कैसे मैं खुद पढ़ता हूँ और क्या चीज़ें रिलेवेंट है, क्योंकि मैंने खुद ने ten thousand plus P Y Qs multiple time solve करे हैं। तो मेरी इन सारी लर्निंग्स को मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। देखिए, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा एस्पिरेंट तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को। और यहाँ से देखिए, यहाँ पे मैं बस आपको पढ़ाऊँगा नहीं तो आपको पढ़ने का तरीका भी बताऊँगा कि कैसे NCERTs को पढ़ना है। प्लस यहाँ पे मैं हर पेज पे अगर उसका रिलेवेंस PYQ से है तो मैं आपको विथ प्रूफ बताऊंगा कि कैसे PYQ examiner ने यहाँ से डिज़ाइन किया है। तो इससे आपको जो एग्जामिनर का माइंडसेट है वो समझने में हेल्प होगी। जैसे कि 2021 के CSE में मदन पल्ले के ऊपर क्वेश्चन था और वो मैंने पढ़ रखा था क्योंकि वो NCERT है पॉलिटी की सिक्स क्लास की, वहाँ से आया था वो क्वेश्चन और वो भी फर्स्ट पेज था। तो ऐसे मैं आपके साथ ये शेयर करते रहूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और अगर आपको ये हाईलाइटेड PDF चाहिए जहाँ पे मैंने सारी चीज़ें हाईलाइट कर रखी है विथ ऑल the hints, आपको टेलीग्राम चैनल पे वो मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं हम। देखिए सबसे पहले हम यहाँ का जो इंडेक्स है वो देख लेते हैं, what where and how when. तो यहाँ पे हमें बेसिक्स ऑफ हिस्ट्री, अब देखिए सिक्स्थ क्लास की NCERT है और ये जो NCERT बनाने वाला है इसने CSE के बच्चों के लिए नहीं बनाई है। तो यहाँ पे सिक्स क्लास वालों को कैसे समझाना है, on the trails of the earliest people, ठीक है। उसके बाद देखिए गैदरिंग टू ग्रोइंग फूड, यहाँ पे एग्रीकल्चर कैसे आया। फिर अर्लीस्ट सिटीज़, यहाँ पे इंडस वैली की बात करी गई है। उसके बाद देखिए what does books and burials tell, तो यहाँ पे लिटरेचर की बात करी गई है। Kings kingdoms and early republic, तो यहाँ पे हमारे वैदिक पीरियड की बात करी गई है, जो वेदास उपनिषद है उनकी बात करी गई। न्यू क्वेश्चन एंड आइडियाज़, यहाँ पे देखिए जो बुद्धिज़्म जैनिज्म इनके जो आइडियाज़ थे उनके बारे में बात हुई है। Ashoka the emperor who gave up war, तो यहाँ पे देखिए हमारे जो मौर्यन साम्राज्य है उस तक आ गए हम। फिर vital villages and thriving towns, तो कौन से हमारे इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर्स थे। फिर देखिए यहाँ पे trades kings and pilgrims, new empires and kingdom, उसके बाद कौन सा किंगडम आया, और लास्ट में बिल्डिंग पेंटिंग्स एंड बुक। तो देखिए जो ओल्ड NCERT है वहाँ पे हमें टाइमलाइन के बेसिस पे चीज़ें देखने को मिलती है, बट न्यू NCERT में हमें यहाँ पे थीम वाइज चीज़ें को चीज़ें देखने को मिलती है और बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे जो इमेजेस है प्लस मैप्स है ये सारी चीज़ें दी गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा आज का ये वीडियो। यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो चैप्टर है what where and how when, तो इसमें देखिए दोस्तों हमें तीन चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहले देखिए रिवर नर्मदा, यहाँ पे स्किल्ड गैदरर्स हुआ करते थे और हंटर्स हुआ करते थे, ये हमें याद रखना है। देखिए उस टाइम पे जंगल में रहते थे तो हंटिंग और गैदरिंग ही सोर्स ऑफ जो एनर्जी होता था, और कैसे फूड है तो वो हंटिंग और गैदरिंग से आता था। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे सुलेमान एंड किरतार हिल्स, ये पाकिस्तान में है। यहाँ पे देखिए first began to grow crop such as wheat and barley about eight thousand years ago. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे where womens and mens first began, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको यहाँ से जानना है। उसके बाद देखिए दोस्तों ये मैप है, NCERT का हर मैप बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पे किरथार एंड सुलेमान पाकिस्तान में हमारा। उसके बाद देखिए यहाँ पे झेलम, चिनाब, रावी। अब मैं यहाँ पे रिवर्स आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि वो हम ज्योग्राफी की NCERTs में देखेंगे। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो हिस्ट्री से पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे places where rice was first grow are in the north of Vindhyas. तो यहाँ पे ये नॉर्थ ऑफ विंध्यास की जगह यहाँ पे क्या कर देंगे, वेस्टर्न घाट में था भाई, या फिर यहाँ पे कोई और जो हमारी पर्वतों की जो रेंज है उसका नाम दे देंगे। ओके, तो ये हमें याद रखना है कि विंध्यास में the place where rice was first grown are to the north of Vindhyas. तो देखिए ये रहे हमारे विंध्यास और इसके नॉर्थ में यहाँ पे कहीं राइस की पैदावार सबसे पहले हुई थी, ऐसा NCERT कह रहा है। ओके, नेक्स्ट देखिए रिवर इंडस के बारे में है। रिवर इंडस में देखिए अर्लीस्ट सिटी आई थी हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात हो रही है। देखिए यहाँ पे four seven double zero years ago. Okay, next देखिए यहाँ पे गंगा की बात हो रही है, गंगा वाले रीजन में और इसके ट्रिब्यूटरी वाले रीजन में, उसकी ट्रिब्यूटरी कौन सी है यहाँ पे, सोन। एंशिएंट टाइम में यहाँ पे मगध साम्राज्य हुआ करता था, इसके बारे में यहाँ पे बात करी गई है। ये एक पावरफुल किंगडम था। तो देखिए दोस्तों ये तीन चार चीज़ें हमने यहाँ से जान ली। यहाँ पे मैं बस आपको क्रक्स बता रहा हूँ, लाइन टू लाइन चीज़ें नहीं बता रहा हूँ। ओके, ऐसा करेंगे तो हमें इस NCERT को ख़त्म करने में पाँच छः घंटे लग जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए नेम ऑफ लैंड यहाँ पे बताया गया कि हिंदू, सिंधु, उसके बाद इंडस रिवर, इसके ऊपर से इंडिया को इंडी जो नाम मिला है वो सब चीज़ें जो कि प्रीलिम्स के लिए उतनी रिलेवेंट नहीं है। नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे इंस्क्रिप्शंस के बारे में बताया गया है जो कि हमारे प्रीलिम्स और मेंस से रिलेटेड मुझे काम का नहीं लगा है, कि आप इसे पढ़ सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों हमारा फर्स्ट चैप्टर यहाँ पे ये नर्मदा वैली, यहाँ पे देखिए hunting and gathering, Magadh first big kingdom, Garo hills यहाँ पे देखिए अर्ली एग्रीकल्चर हुआ था, इंडस ट्रिब्यूटरी फर्स्ट सिटीज़, और गंगा वैली में हमारा cities about two five zero zero years ago. तो ये देखिए यहीं से हमारे कुछ क्वेश्चन अगर फ्रेम होता है तो बन जाएगा, स्पेशली नर्मदा वैली वाला और उसके बाद जो राइस वाला हमने देखा था नॉर्थ, नॉर्थ ऑफ विंध्यास वाला। नेक्स्ट देखिए हमारा जो टाइटल है on the trail of the earliest people. यहाँ पे देखिए हमारे काम की चीज़ अभी आगे आएगी। देखिए दोस्तों ये मैप ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, मैंने आपके लिए हाईलाइट कर रखा है और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, या फिर मेरे हिसाब से तो आप NCERT एक खरीद लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाएगा। अगर प्रीलिम्स में एक आध भी क्वेश्चन फंसता है तो आप टू मार्क्स यहाँ पे एडवांटेज में रहोगे। I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप मेगालिथिक साइट्स याद रखिए। मेगालिथिक साइट दो है यहाँ पे, ब्रैड ऐसे याद रखा है मैंने, ब्रैड, ठीक है। ब्रैड यानी कि क्या है, हमारा ब्रह्मगिरी एंड आदिचन्नूर, ठीक है दोस्तों, ब्रैड, ब्रह्मगिरी एंड आदि चन्नूर। उसके बाद देखिए दोस्तों हमारी पैलियोलिथिक साइट, यहाँ पे मेनली तीन पैलियोलिथिक साइट है, भीमबेटका, हुंसकी एंड कर्नूल, ठीक है, तीन है, भीमबेटका, हुंसकी एंड कर्नूल। उसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट हमारा है न्यूलिथिक साइट, ये बहुत ज़्यादा है, ठीक है, नंबर में। सबसे पहले देखिए यहाँ पे बुर्जाहोम, फिर देखिए मेहरगढ़, उसके बाद देखिए दोजाली हार्डिंग, फिर देखिए चिरांड, उसके बाद देखिए कोल्डिवा एंड महागारा, फिर है हल्लूर और फिर है पय्यमपल्ली। थोड़ा सा आप इनको याद रखिए इनका नाम। और लास्ट में देखिए अर्ली विलेजेस यहाँ पे इनाम गाँव, ओके, इनके ऊपर हमें डिटेल में आगे देखने को मिलेगा। ये जो नाम है ना दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? देखिए दोस्तों ये हमारे CSE 2022 का क्वेश्चन है, बुर्जाहोम, चंद्रकेतुगढ़, गणेश्वर। अब बुर्जाहोम देखिए हमने अभी पढ़ा, ओके, वो हमारा न्यूलिथिक साइट थी। फिर ये दो नाम कहाँ से आए? देखिए दोस्तों ये हमारी NCERT है, themes in Indian history twelfth की है शायद। देखिए यहाँ पे Ganeshwar, Jodhpur culture with a distinctive non Harappan pottery and unusual wealth of copper objects. Third option कहाँ से आया? थर्ड ऑप्शन देखिए दोस्तों ये रहा हमारे ट्वेल्थ की NCERT, Chandraketugarh. इसके बारे में डिटेल में तो यहाँ नहीं दिया गया है, बट ये इंपॉर्टेंट टाउन्स एंड किंगडम्स में है चंद्रकेतुगढ़। और देखिए दोस्तों अगर बुर्जाहोम हमारा न्यूलिथिक साइट है तो यहाँ पे रॉक कट श्राइन्स बनना तो बड़ा मुश्किल है, तो वन हटा दो। फिर देखिए यहाँ पे गणेश्वर, ये हमारे NCERT से कॉपर आर्टिफैक्ट, तो यहाँ पे थ्री, थ्री हमारा करेक्ट है। चंद्रकेतुगढ़, टोरा, टेराकोटा आर्ट, तो यहाँ पे देखिए हम फिफ्टी फिफ्टी तक पहुँच गए। तो ये इंपॉर्टेंस है NCERT का। और NCERT को भी हमें बर्ड आई व्यू से पढ़ना है। यहाँ पे हर लाइन इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जो लाइन इंपॉर्टेंट है वो मैं आप सब लोगों के साथ डिस्कस करूँगा in the subsequent series of sessions. तो I hope आपको इस मैप का जो इंपॉर्टेंस है वो पता चल गया होगा। अगर देखिए मेंस में भी कोई क्वेश्चन आता है न्यूलिथिक साइट्स के बारे में तो डायरेक्टली आप ये मैप बना के चार पांच साइट लिख देंगे, एक मार्क एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, देखिए भीमबेटका के बारे में है। वी एस वाकनकर जी थे जिन्होंने इस जो केव थी उसका एक्सप्लोर किया था। ये हमारे नितिन सिंघानिया भी मेंशन है। देखिए natural caves and rock shelters are found in Vindhyas and Deccan plateau and these rock shelters are closely to Narmada valley. तो देखिए भीमबेटका के बारे में बता रखा है, तो ये पूछा जा सकता है हमें नर्मदा वैली या फिर विंध्यास या फिर भीमबेटका केव्स मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। जैसे 2021 के प्रीलिम्स में अजंता के ऊपर क्वेश्चन आ गया था उसकी रिवर के बारे में, तो इस टाइप का क्वेश्चन यहाँ भी बन सकता है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पे फाइंडिंग अबाउट द फायर. तो देखिए कर्नूल केव्स हमने देखा था ये पैलियोलिथिक था, क्या क्या था, भीमबेटका, हुंगसी एंड कर्नूल। इसमें से देखिए Kurnool caves suggest that people were familiar to the use of fire. तो ये इस तरह से कुछ क्वेश्चन बन सकता है हमारे प्रीलिम्स में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेम्स एंड डेट्स ये सब छोड़िए। तो यहाँ पे रिलेवेंट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए ऑस्ट्रिच इन इंडिया, तो यहाँ पे देखिए एक जगह है Patne in Maharashtra, large quantities of ostrich egg shells are found in Patne in Maharashtra. इस जगह को यूपीएससी चेंज कर देगा या फिर बोलेगा पटने इन महाराष्ट्र का क्या सिग्निफिकेंस था, इस तरह का क्वेश्चन कुछ आ सकता है। Designs were engraved on some pieces while beads were also made out of them. तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि भाई जो पटने महाराष्ट्र में ऑस्ट्रिच के एग मिले उसका क्या यूज़ होता था भाई, तो बीड्स या फिर वो एक जो हमारा शो पीस जो होते हैं ना वैसे कुछ यूज़ होता होगा आर्टिफैक्ट्स की तरह। ये आप याद रखिए, पैलियोलिथिक पीरियड में ऑस्ट्रिच भी इंडिया में थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट देखिए हुंग्स की जो हमने देखा था, ये पैलियोलिथिक साइट है, यहाँ पे भी हमें बहुत सारे टूल्स मिले हैं, ठीक है, यहाँ पे बता रखा है टूल्स मिले हैं, और इसको हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट भी कह सकते थे। और यहाँ पे जो टूल्स थे वो मोस्टली लाइमस्टोन के बने हैं, विच इज़ लोकली अवेलेबल. भाई लाइमस्टोन से ही बने होंगे, कोई अमेरिका से तो नहीं लेके आते होंगे उस टाइम पे, तो फ्लाइट तो नहीं थी, तो लाइमस्टोन हुंग्स की आप थोड़ा याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, अ, हमारा नेक्स्ट चैप्टर अभी हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आ गया भाई, आ जा। हाँ, from hunting gathering to growing foods. अब यहाँ पे हमें कुछ प्रीलिम्स से रिलेटेड चीज़ें मिलती है। देखिए ये first animal to be tame यानी कि domesticated was the wild ancestor of dog. तो ये आप थोड़ा याद रखिए कि डॉग हमारे फर्स्ट थे। उसके बाद देखिए यहाँ पे शीप, गोट, कैटल ये सब चीज़ें आई थी। नेक्स्ट है डोमेस्टिकेशन के बारे में लंबा चौड़ा लिख रखा है, कुछ काम का नहीं हमारे, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको टू द पॉइंट चीज़ें बता रहा हूँ जो कि प्रीलिम स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों ये, ये one of the most important है चार्ट हमारा, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, या फिर अगर आपको PDF ही चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो साइट्स के नाम है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। मेहरगढ़, कोल्डिवा जो हमने मैप में देखा, महागारा जो कि यूपी में है, गुफराकुल जो कि कश्मीर में है, बुर्जा होम जो कि हमारे कश्मीर में है, उसके बाद देखिए चिरांड जो कि हमारे बिहार में है, हल्लूर आंध्र प्रदेश और पय्यमपल्ली आंध्र प्रदेश। तो क्या है दोस्तों ये साइट्स है जहाँ पे हमें ग्रेन, बोन्स ये सारी चीज़ें देखने को मिली। अब देखिए इस साइड का जो चीज़ है हमें याद नहीं हो पाएगी, मुझे भी पता है, मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ, मुझे पता है ये याद नहीं होगा, बट ये साइट्स थोड़ा आप याद रख लीजिए कि फूड से रिलेटेड कौन सी कौन सी साइट्स थी, तो क्या पता इनका स्टेट या फिर कोई ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते देखिए हम बुर्जा होम के बारे में। और देखिए दोस्तों यहाँ पे बुर्जा होम के बारे में, people built pit houses which were dug into the ground with a step leading into them. तो ये हमें याद रखना है, यहाँ पे कोई रॉक कट श्राइन नहीं थी, यहाँ पे पिट हाउसेस थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। उसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट, अगर हम आगे पढ़ेंगे यहाँ पे, यहाँ पे नेक्स्ट साइट है देखिए हमारी मेहरगढ़, इसके बारे में। अब मेहरगढ़ कहाँ है दोस्तों, तो ये fertile plain near the Bolan pass which is one of the important routes into Iran. अब Mehrgarh is one of the places where women and men learn to grow barley and wheat and rear sheep goats for the first time. देखिए यहाँ पे वन ऑफ द प्लेस है, यहाँ पे ओनली प्लेस नहीं बोला, यहाँ पे कोई डेफिनाइट बात नहीं करी गई है, but one of the place है। तो ऐसा यूपीएससी का एग्जामिनर भी क्वेश्चन सेट करेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे वाइल्ड एनिमल्स के बोन्स ये सब चीज़ें मिली है, मतलब वाइल्ड एनिमल्स वहाँ पे रहते थे। फिर देखिए अर्लियर एंड लेटर लेवल, तो देखिए अब ये अगर ऐसा कुछ पहाड़ है मिट्टी का जो फोर्थ नंबर पे मिलेगा और जो थर्ड पे मिलेगा, तो इसमें से पुराना कौन सा होगा, तो फोर्थ वाला होगा, क्योंकि फोर्थ पुराना है उसके ऊपर थर्ड आया, फिर थर्ड पुराना है विथ रिस्पेक्ट टू सेकंड, और फर्स्ट इज द न्यू, सबसे न्यू जो है वो फर्स्ट होगा हमारा। तो बस यही यहाँ पे बताने की कोशिश हुई है, जो कि प्रीलिम्स के लायक कुछ नहीं है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट, हाउस इन मेहरगढ़, तो देखिए यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप्स में है, ये आप थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिए। और लास्ट में देखिए मेहरगढ़ में कुछ बरियल हाउस मिले हैं जहाँ पे देखिए ये सो रहे हैं महाशय, और इनके साथ यहाँ पे गोट है, ठीक है। Which animal can you identify the skeleton of goat, तो ये गोट है, तो ये आप याद रखिए। तो ये जानवर को भी साथ में ही दफना देते थे, अब उनका क्या रिचुअल्स थे हमें नहीं पता है उस टाइम का। फिर देखिए यहाँ पे एक अलग दूसरी साइट है दाओजली हार्डिंग। तो देखिए दोस्तों ये ब्रह्मपुत्रा वैली में है, याद रखिएगा यूपीएससी बोलेगा it is in Ganga valley, तो गलत, ओके। तो ये आप याद रखिए ब्रह्मपुत्रा वैली। ये रूट था चाइना और म्यांमार से, और यहाँ पे स्टोन टूल्स हमें देखने को मिले, मॉर्टर एंड पेस्टल। यहाँ पे देखिए हमें जेडाइट, ये, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जेडाइट नाम का एक पत्थर है which has been brought from China and common fine tools are made up of fossil wood, ठीक है। तो ये जेडाइट, दाउजली हार्डिंग, ब्रह्मपुत्रा वैली, और हमने इसका मैप में भी देखा था। I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, people in Burzahom live in a rectangular house. तो ये गलत है दोस्तों, रेक्टेंगुलर हाउस में कौन रहते थे? मेहरगढ़ वाले, और बुर्जाहोम वाले कहाँ रहते थे? पीट हाउस में, ठीक है दोस्तों। Chirand is the site in Kashmir, no it is in Bihar. तो बस ये चीज़ हमने जान लिया। उसके बाद देखिए ये तो हमारा सही है, jadeite found in Daojali Hading which is brought from China. China की जगह यहाँ पे ईरान लिख देंगे, प्रीलिम्स का क्वेश्चन बनाने वाला तो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम, हमारा फोर्थ चैप्टर है अर्लीएस्ट सिटीज़ के बारे में। देखिए यहाँ पे हड़प्पा के बारे में बता रखा है, और एक इंटरेस्टिंग यहाँ पे एक स्टोरी है कि हड़प्पा के साइड से एक रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन हो रहा था। तो जो अंग्रेज़ थे वो तो भूखे नंगे थे ही, उन्होंने देखा कि एक जगह है जहाँ से हमें ब्रिक्स मिल रही है, तो उन्हें लगा कि यहाँ से उठाओ और यहाँ पे लगा दो स्टेशंस बनाने के लिए। बट उन्हें क्या पता था कि वो जहाँ से ब्रिक्स चुरा रहे हैं वो इतनी बड़ी जो प्राचीन सभ्यता है, one of the greatest civilization का एक पार्ट, उसको वो डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। तो यही स्टोरी यहाँ पे बता रखी है, ओके। बाद में जो आर्कियोलॉजिस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के जो ऑफिसर है उन्होंने आया और फिर उन्होंने यहाँ पे नोटिस किया, तब उन्हें इस चीज़ का इंपॉर्टेंस पता चला, यही यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पे मैप है, मैप में देखिए गनेरी वाला एक जो साइट है आप याद रखिए। नेक्स्ट देखिए ढोलावीरा लोथल, ढोलावीरा हमारा वाटर मैनेजमेंट से रिलेटेड, लोथल हमारा डॉकयार्ड था, सुरकोटड़ा, उसके बाद देखिए मोहनजोदारो, ये हमारे इंडस रिवर के ऊपर है। उसके बाद हड़प्पा हमारे रावी रिवर के ऊपर है, राखीगढ़ी, कालीबंगन, कालीबंगन जहाँ पे प्लो फील्ड हमें मिला है, ओके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है साइट्स जो कि हम नितिन सिंघानिया से और डिटेल में पढ़ेंगे, ओके। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, अ, कालीबंगन एंड लोथल, यहाँ पे फायर अल्टार्स मिले हैं जहाँ पे सेक्रीफाइसेस किए जाते थे। फिर देखिए मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, लोथल, यहाँ पे स्टोर हाउसेस हमें मिले हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पे। फिर देखिए ग्रेट बाथ वाला, ग्रेट ग्रैनरी, ये सब चीज़ें हम नितिन सिंघानिया में पढ़ लेते हैं, इसलिए मैं NCERT में ये सारी चीज़ें कवर नहीं करा रहा हूँ। जो चीज़ें वहाँ पे एब्सेंट है वही मैं यहाँ पे मोस्टली आपसे के साथ डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ। नेक्स्ट देखिए हाउसेज, ड्रेन्स एंड स्ट्रीट्स। देखिए जो फॉरेस्ट का मेंस इस साल हुआ है उसमें भी क्वेश्चन आया कि how Indus valley urbanisation differs from Indus valley urbanisation के फीचर्स वहाँ पे पूछे थे, डायरेक्ट क्वेश्चन आया था। फिर देखिए हाउसेज, ड्रेन्स एंड स्ट्रीट्स के बारे में यहाँ पे कि जो हाउसेज थे वो एकदम रेगुलर फैशन में बने हुए थे, जो स्ट्रीट्स है वो रेक्टेंगुलर ग्रिड पैटर्न में थे, ड्रेन्स यहाँ पे थे विथ मैन होल्स, ये सारी चीज़ें।
नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे देखिए, जैसे कि आप फोटो में देख पा रहे हो, और जो बेस्ट पार्ट है ना NCERT का, यहाँ पे जो फोटोज़ है ना वो बड़े प्यारे दिए गए हैं, उससे हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत अच्छे से डेवलप होगी। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो सील्स है वो यहाँ पे दिखाए गए, फिर ये कुछ टेराकोटा टॉयज़ यहाँ पे दिखाए गए हैं। ओके, देखिए दोस्तों हड़प्पन सील्स के बारे में, sign on the top of seal are the part of script, this is the earliest form of writing known in the subcontinent, scholar have tried to read but अभी तक पता नहीं चला है कुछ भी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पे बीड्स के बारे में क्वेश्चन है, जो बीड्स वो लोग वहाँ पे पहना करते थे। तो यहाँ पे देखिए दो साइट है, मैंने याद रख रखा है, चलो चलो यानी कि चोहेंदारो एंड लोथल, ठीक है, चोहेंदारो लोथल, ये दो जगह थी जहाँ पे बीड मेकिंग फैक्ट्रीज थी। ये मैंने कहाँ से ड्राइव किया है, तो जो हमारा इलेवंथ की फाइन आर्ट्स है वहाँ पे इसके बारे में दिया गया है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टोन वेट्स के बारे में भी है, इस तरह से यहाँ पे स्टोन वेट्स हुआ करते थे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, और यहाँ पे देखिए दोस्तों copper, bronze is use to make tools, weapon, ornaments, gold and silver were use to make ornaments. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे, यहाँ पे हमें आयरन का मेंशन नहीं मिलता है, ठीक है, वो तो लेटर वैदिक में आया था। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग कॉटन के बारे में देखिए, cotton was probably grown at Mehrgarh around seven hundred years ago. तो ये कॉटन के बारे में भी हमने देख लिया, हमने राइस के बारे में देखा था, वीट बार्ली के बारे में भी देखा था। और यहाँ पे देखिए कैसे पता चला, तो it was found attach to the silver vase and some copper object at Mohenjodaro. तो यहाँ से हमें पता चला कि हाँ कॉटन हमारे इसी के आसपास था। नेक्स्ट देखिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हड़प्पन्स के पास जो चीज़ें वो बनाते थे उसका रॉ मटेरियल कहाँ से आता था, तो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये आप याद रखिएगा। Copper from Rajasthan and Oman, तो मैंने ऐसे याद रख रखा है कॉपर राजस्थान एंड ओमान, तो इसको मैंने याद रख रखा है क्रो, ठीक है दोस्तों, जैसा मैंने याद रखा है वैसे मैं आपको बताऊंगा, क्रो, कॉपर, राजस्थान, ओमान। उसके बाद देखिए टीन, टीन कहाँ से लाया है, तो अफगानिस्तान एंड ईरान, ईरान, ठीक है। तो ये मैंने ताई ऐसे याद रख रखा है, मराठी में ताई का मतलब होता है सिस्टर, इसलिए ये मुझे थोड़ा इजीली याद हो गया। नेक्स्ट देखिए गोल्ड, गोल्ड हमारा कर्नाटक से आता था। और देखिए प्रीशियस स्टोन, प्रीशियस स्टोन कहाँ से आते थे, गुजरात, ईरान एंड अफगानिस्तान। अब देखिए ये कैसे याद रखा, पीगा, पीगा ऐसे मैंने याद रख रखा है, precious stone Iran, Gujarat and Afghanistan. तो इस तरह से I hope आपने ये चीज़ें याद कर ली होगी। तो मैं बस आपको यहाँ पे बता नहीं रहा हूँ तो चीज़ें कैसे याद होगी वो भी चीज़ें मैं डिस्कस कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए ये टॉय फ्लो यहाँ पे दिखाया गया है, यहाँ पे इरिगेशन होता था, ये सारी चीज़ें भी बताई गई है कि it does not receive heavy rainfall, तो यहाँ पे इरिगेशन की चीज़ें थी, कैनल इरिगेशन था। अब देखिए यहाँ पे दो शहरों के बारे में डिटेल में यहाँ पे बात करी गई है, हड़प्पन टाउन्स इन गुजरात, यहाँ पे देखिए ढोलावीरा रन ऑफ कच्छ में है, ओके। और ये हड़प्पन देखिए, unlike some of the other Harappan cities which were divided into two part, Dholavira is divided into three part. तो ये इसका डिस्टिंक्टिव फीचर है, इसीलिए मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, each part is surrounded by massive stone wall and entrance through the gateways where public ceremonies are held. Other find that large letters of Harappan script, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, were carved out of the white stone, perhaps inlaid in a wood. This is the unique find as general Harappan writing has been found in a small object. तो देखिए लार्ज राइटिंग मिली है यहाँ पे, कहाँ पे, ढोलावीरा में। तो ये कोई पब्लिक बैनर है ऐसा भी कोई हिस्टोरियंस कहते हैं, तो इतना याद रखिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे लोथल के बारे में, लोथल ये एक डॉकयार्ड है हमारा इंडस वैली के टाइम पर, और ये रिवर याद रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, ये है साबरमती रिवर, और ये गल्फ ऑफ खंबात में है और वो हमारा गल्फ ऑफ कच्छ में था। यहाँ पे देखिए जैसा कि मैंने बताया था चौहनदार और लोथल, यहाँ पे semi precious stone, shells, metal, ये सारी चीज़ें बनाई जाती थी। और ये कैसे पता चला, तो यहाँ पे कुछ रॉ मटेरियल्स मिले थे और ये स्टोर हाउसेस हुआ करते थे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये देखिए यहाँ पे लोथल के बारे में फ़ोटो दे रखा है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे building was found here probably a workshop of making bead, और बीड मेकिंग यहाँ पे बहुत फेमस थी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। मिस्ट्री एंड ये सारी चीज़ें छोड़िए, इस पर कभी क्वेश्चन आया नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए जैसा कि मैंने आपको याद कराया था, आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। हमारा अगला चैप्टर है जो कि इस वीडियो का लास्ट चैप्टर होगा, और अगला हमारा पार्ट टू आएगा, वहाँ पे हम बाकी फाइव चैप्टर्स डिस्कस करेंगे। ओके, अब देखिए यहाँ पे one of the oldest book in the world, तो देखिए हमारे वेदास थे, Rigveda, Samaveda, Yajurveda, Atharvaveda. Okay, oldest Veda is Rigveda जो कि पैंतीस सौ साल पहले लिखा गया था। यहाँ पे देखिए सुक्ता और वेल सेड, ये सारी देखिए एक कॉमन सी बात है कि यहाँ पे इंद्रदेव, अग्निदेव ये सब थे, इनके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस कम है। क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, some of the hymn in Rigveda are in the form of dialogue. यहाँ पे देखिए sage Vishwamitra and two river Beas and Sutlej. ये देखिए दो रिवर्स के नाम आप थोड़ा याद रख लीजिए, बियास एंड सतलज। यूपीएससी इनको चेंज कर देगा, बोलेगा कोई दूसरी रिवर के नाम दे देगा। तो यहाँ पे इनका डायलॉग भी दे रखा है, बट ये हमारे एग्जाम के काम का नहीं है उतना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो हमारा अगला यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पे मेगालिथ्स की बात करी गई है। मेगालिथ्स क्या होता था दोस्तों, तो ये Deccan, South India, north eastern Kashmir यहाँ पे मिलता था। देखिए अगर यूपीएससी बोलेगा कि megaliths are found only in Deccan या फिर only in South India and Deccan, not in north eastern Kashmir, तो ये गलत है दोस्तों। अब ये मेगालिथ्स क्या होते थे, तो ये एक बरियल साइट्स हुआ करते थे, तो इसका भी एक पैटर्न होता था। देखिए इंसान के शौक अलग अलग है। देखिए यहाँ पे जो है वो डेड बॉडी रखा जाती थी और इसके बाजू में ऐसे बड़े बड़े पत्थर, लिथ्स यानी कि क्या होता था, तो ये पत्थर होते थे, मेगा यानी कि बड़े, तो ये बड़े बड़े पत्थर ऐसे रखे जाते थे और जितना बड़ा इंसान उतनी बड़ी उसकी कब्र, ऐसा कुछ होता होगा सिस्टम उस टाइम पे, ठीक है। तो some megaliths has seen, other megaliths burial are often underground, ठीक है। तो यहाँ पे जो है डेड बॉडी रखी जाती थी। तो I hope आपको ये मेगालिथ वाला कंसेप्ट याद आ गया होगा, समझ आ गया होगा, सॉरी। और इस मैप को तो नहीं भूले ना आप, मेगालिथिक साइट कौन सी थी हमारी, ब्रैड, ब्रह्मगिरी एंड अधिचन्नूर, ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, all the burials have some common feature, जैसे कि the dead body is buried with black and red ware and also the tools and weapons of iron some time, ठीक है। तो यहाँ पे आयरन ये सारी चीज़ें भी रखी जाती थी। And the skeleton of horses, horse equipment, तो उसका प्यारा घोड़ा होता होगा उसी को उसके साथ रख देते होंगे, या फिर किसी लड़ाई में अगर वो शहीद हो जाते होंगे तो ये चीज़ें। अब इतना डिटेल में नहीं जाना है हमें, बस मेगालिथिक कल्चर क्या था, उनकी साइट्स क्या थी, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट देखेंगे हम, देखिए ये ब्रह्मगिरी, ठीक है, यहाँ पे one skeleton was buried with a gold beads, two stone bead and four copper bangles and one conch shell. तो ये थोड़ा पढ़ के हमें थोड़ा इंटरेस्ट आ जाता है कि हाँ ऐसा भी कुछ होता था। उसके बाद देखिए एक स्पेशल बरियल था इनाम गाँव, इनाम गाँव हमने देखा था, ठीक है, इनाम गाँव। ये देखिए अर्लीस्ट सिटी में देखा था हमने उसी मैप में। तो ये रिवर घोड़ के ऊपर है, याद रखिएगा दोस्तों, river Ghod which is a tributary of Bhima. Rivers के ऊपर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है। Okay, the burials, some time the burials were within the house, तो घर में ही दफना देते थे। और यहाँ पे घर मिला है जो पाँच रूम है वहाँ पे, five B H K, three B H K कुछ होगा उस टाइम का सिस्टम। और ये the house also has a granary and body was place in the cross leg position. तो ये कुछ होगा उनका सिग्निफिकेंस, हमें नहीं पता। उसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट इनाम गाँव में देखिए wheat, barley, rice, pulses, millets, ये सारी चीज़ें लोग यूज़ करते थे। फिर यहाँ पे कुछ एनिमल्स के भी नाम है जो कि एक बेसिक है, इतना कुछ क्वेश्चन यहाँ पे बनता नहीं है। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे पाँच चैप्टर्स देख लिए, अभी हम सिक्स टू लेके टेन चैप्टर देखेंगे पार्ट टू में। I hope आपको यहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक वीडियो रिकमेंड करना चाहूँ। देखिए दोस्तों अगर आप भी प्रीलिम्स में एटीज़, एटी मार्क्स के आसपास अगर फंस रहे हो और आपका कट ऑफ अगर दस से पंद्रह मार्क्स से मिस हो रहा है तो ये वीडियो बस आपके लिए है। Easy strategy to score one hundred and ten plus in C S E prelims. ये अगर आप होम पेज में जाओगे चैनल के तो यहीं आपको ये मिल जाएगा। ये ट्वेंटी फाइव मिनट्स का वीडियो आपका पूरा पर्सपेक्टिव चेंज कर देगा प्रीलिम्स एग्जाम से रिलेटेड, क्योंकि मैंने खुद ने जी एस सेक्शन में हर बार वन हंड्रेड एंड टेन के अराउंड स्कोर किया है। तो यहाँ पे मैंने मेरी ट्रस्टेड स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करी है। प्लस अगर आप ये शॉर्ट्स के वीडियोस भी देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि यूपीएससी के क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं और किन चीज़ों पे हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए इररिस्पेक्टिव ऑफ किसी भी सोर्स के पीछे भागे। तो कैसे लिमिटेड सोर्स और क्या ऐसे सोर्सेज हैं जो हमें हेल्प करेंगे one hundred and ten plus score लाने में। इसका लिंक आपको यहीं मिल जाएगा अभी वीडियो के एंड में। और अगर आपको PDF चाहिए जो हमने आज NCERT discuss करी तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं पार्ट टू के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं ब्रेक के बाद। Thank you दोस्तों।